तो मेरे प्यारे प्यारे ठरकी वीवर्स एक और दिल की धड़कन बढ़ा देने वाली और रोम टाग खड़ा कर देने वाली मूवी के साथ मैं हाजर हूँ इस मूवी में हम लोग देखने वाले हैं एक लड़की को जिसमें कि वो लड़की हवस की इतनी ज़्यादा शिकार हो जाती है कि एक नहीं दो नहीं तीन नहीं सीधा पाँच पाँच लोगों के साथ गिल्ली डंडा खेलती है बस यहाँ पे गिल्ली डंडा का मतलब कुछ और है तो आउ ठरकियों श्री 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 एक हजाराट स्रीय निकेत एक्स्प्रेंड जी महराज के साथ इस एक्स्वरेशन को स्टार्ट करते हैं बिना किसी बक्चोदी के मूवी स्टार्ट होती है और हम लोग मलीसा नाम के एक बेहदी खुबशूरत लड़की को यहां हम देखते हैं कि इसकी ग्रैंड मा को सूका नशा करने की आदते जिससे के वो थोड़ा बिमार बिरा करती थी यह बुड़िया तो देखने में भी थोड़ सी चरसी लग रही है अब हम लोग फिर से मलीसा को देख रहे होते हैं जो कि अपनी बिल्ली के साथ अपना ग किरा देता है जिसके बाद डैनियल को बाद में बता पड़ता है कि मलीसा को तो स्विमिंग आती नहीं है तो मलीसा को ऊपर केंच के लिया आता है इसके बाद हम लोग देखते हैं यह लोग एक पूल सैड पर जाते हैं जहां पर हम देखते हैं कि मलीसा डैनियल को बताती है कि वो उसे सच में बहुत ज़दा पसंद करती है अब डैनियल इस बात का फाइदा उठा के मलिसा की साथ उसी पूल सैड पे घपा घप करता है जिसमें कि मलिसा कोई बहुत ज़दा मज़ा आ रहा होता अब मलिसा को लगने लगाता कि उसे ने किसी प्लेबॉई के साथ अपना रिलेशन रखा था तो वो अब सोचती है कि मैं जब भी डैनियल आएगा तो उसे माफ नहीं करूँगी अब हम देखते है कि मैलिसा एक दिन एक बार में जाती है पहला rzसे कि मैं तो उसका बाइक कट चुका है वो तो लड़की है पर हां उसका तो चूतिय कट ही जुगा है अब अपना चूतिय कट वाने बाद मलिसा सोचती है कि वो कभी भी किसी भी लड़के से प्यार नहीं करेगी और वो सबी लोड़ों लोग हां मतलब की ये था कि वो किसी भी लड़के से प्यार नहीं करेगी और अब वो जिससे भी प्यार करेगी उसका काटेगी और यहीं से शुरुआत होती है हम जैसे सीधे लड़कों की बरबादी अब मैलेसा इस बात पर पूरा पक्का डिसीजन लेने बाद अपने घर जाती है जहां पर उसे पता पड़ता है कि उसकी जो ग्रेंड मा हैं वो हॉस्पिटलाइजड हो चुकी है ज्यादा नशा करने की वज़ेसे अब यह खबर सुनकर मैलेसा का दिमाग खराब हो जाता और वो अपने दिमाग को सही करने के लिए एक कैफे में जाती है जहां पर उसकी मुलाकात एक अलग आदमी से होती है वो आदमी उसकी तरफ लाइन मार रहा था और मैलेसा भी सोचते उसका काटने की अब जैसे वो आदमी अपने हाथ को मेलेसा की बिल्ली की तरफ लाता है तो मेलेसा उस आदमी का चूतिया काट देती है और वहां से चली जाती है हम लोग देखते हैं कि मेलेसा की अब सोची ये थी कि अब जैसे उसकी फिलिंग्स के साथ क्यला गया था वह भी अब लोगों की फिलिंग्स के साथ उसी तरह खेलेगी अब जैसे मैलीसा घर पहुंचती है तो देखती है कि उसकी जो दादी है वो घर आ चुकी है अब दादी मैलीसा की शकल देखती है तो उने पता पढ़ जाता है कि उनकी अब जो पोति है वो सयानी हो गई है अब हम देखतें कि मलीसा को एक कॉल आता है जो कि डैनियल का था और वो उसे बुला रहा था अब सब चीजे बुला कर मलीसा डैनियल के पास चली जाता है जहांपर डैनियल उसके साथ वो सब करने की कोशिश करता है उससे कहता है कि आखें बंद कर लो अब जैसे मलीसा आखे क्लोज करती है वहाँ भी डैनियल का एक फ्रेंड आता जो मलीसा के साथ वो सब करने की कोशिश कर रहा था अब मलीसा को ये बात देखकर गुसा आता रहो वहाँ से जाने की कोशिश करती है तो डैनल उसे समझा रहा होता पर मलीसा उसकी बात नहीं मानती अब कुछ दिर बाद मलीसा खुद ही आ जाती है और अपनी टांगों को उन दोनों के सामने चोड़ा लेती है क्योंकि मलीसा की सेल्फ रिस्पेक्ट लोगों की नजरों में घड़ चुकी तो वो यह सब करके बोल्ड बनना चाहती थी हम मलीसा को फेजुक पे एक अकाउंट बनाते हुए भी देखते हैं जैसे कि वो और ज़्यादा लोगों के साथ इंट्रेक्ट कर सके इसके बाद हम लोग देखते हैं कि मलीसा के पास एक डायरी है जिसमें कि वो यह सब लिखती थी कि वो आज किसके साथ कर रही है और कौन से पोज में कर रही है पर जब वो घरा थे तो अपने उपर रिग्रेट करने लगते है कि उसने अपनी जिंदकी कैसी बना लिया अब वो जिस तरह की लड़किया वो कभी भी ऐसी नहीं बनना चाहती थी वो चाहती थी कि वो एक ऐसी लड़की बने जिसका सिर्फ एक ही बॉइफरेंड हो और वो उसी के साथ अपनी पूरी लाइफ गुजारे लेकिन उसकी किस्मत को कुछ और ही मन्जूर था अब अगले दिन हम लोग देखते कि मलेसा कोलिज जा रहे होती है जहां पर रास्ते मुसे डेनियल के एक फ्रेंड का मैसेज आता है और वो चाहता है उससे मिलने के लिए अब यहां पर हम देखते हैं मलेसा को जो कि उससे मिलने के लिए एक गटर में एक गेट था उसमें जाती है जहांपर हम देखते हैं कि जैसे ये दोनों अंदर गुषते हैं तो वहाँ पे चार-पांच लड़के खड़े हुए जो की भूके भेड़िये की तरह है मेलिसा की बिल्ली को देख रहे हैं वो सब उसके साथ वो सब भी करना चाहते थे अब क्योंकि मेलिसा एक बॉल्ड लड़की बनना चाहती थी तो वो उन सभी 500 लड़कों को मना भी नहीं करती है और उन सभी के साथ घपागप करती है एक के बाद एक अब अगले दिन जब वो कॉलिज जाती है तो कॉलिज में सभी लोग को पता चल जाता है कि मेलिसा ने कल रात क्या किया था लेकिन उस बात का एक परसेंट भी रिग्रेट मेलिसा को नहीं था हम लोग देखते हैं मेलिसा फेजुक से एक आदमी के साथ हुक अप करती है जिसके साथ जब वो घपा घप करने के लिए जाती है तो देखती है कि वो आदमी पागल है और करते करते वो आदमी मलेसा को मार रहा है मारने पीटने के बाद मैलेशा जब बुरी हालत में अपने घर पहुंशती है तो वो देखते है कि उसकी मॉम ने उसकी डायरे को पढ़ लिया है अब यह बास्वों कर मैलेशा की मॉम रिग्रेट करने लगती है और सोचते हैं कि मैंने किसी बेटी को जनम दिया है जिसे मैं अपने अच्छे अच्छे बातें नहीं सिका पाई और वे गंदी आदतों में पड़ गई अब अपनी मॉम को रोता देख हम देखते कि मलेसा अपने सारे गंदे कपड़ों को गटर में डाल देती है जो भी लड़का उसके साथ गंदी हर्गते करने की कोशिश कर रहा था मलेसा उससे बाते भी नहीं करते और उसे पहले ही दूर भगा देती है हम लोग देखते कि मलेसा अब एक बैटर लाइफ जी रही थी अपनी मॉम के साथ उसकी मॉम भी उसे अच्छे से ध्यान दे रही थी मलेसा की लाइफ पहले से बहुत ज़्यादा सुधर चुकी चाहते जात मलेसा अपनी जिंदके में बहुत ज़्यादा खुश थी और यहीं दिखाते हुए यह मूवी ही पे खतम हो जाती है हाँ तो भई मेरे प्यारे प्यारे ठरकियों अगर आप लोग को ठरकी वाली मूवी पसंद है तो यह मूवी में आपको ज़रूर रेकमेंड करूँगा झाल झाल